हम सामान्य लोगों को ये बताते हैं ये पड़े लिखे लोगों को सामान्य लोगों को कि मन वचन काया तथा उसे जूरी वी अवस्ता मातर कुद्रती रचना आपको एक सांस देने के भी कुद्रत में सुत्मता नहीं दी है तो वो कहता है कि मैं साट, सत्र, ऐस्सी, सो बर्स जी हूँ तो क्या करूँ सोता ही रहूँ क्या क्योंकि सब कुछ कुद्रत अपना आप करें कुद्रत रोटी किलाएगी कुद्रत पानी पिलाएगी मुझे तो करें उठने की जूरत नहीं है जो होना वो जो होता रहेगा तो फिर मैं आखिर क्या करूँ और लोग कहते हैं कि पुर्शार्ट किये बिना तो आगे भागयोदे होता नहीं पुर्शार्ट से भागय बनता है भागय से पुर्शार्ट बनता है मुझे तो लोग कहते हैं पुर्शार्ट करो पीछे रह जाओगे दुनिया भाग रही है तुम भी भागो वरना तुम पीछे रह जाओगे तो मैं करूँ क्या क्या पुर्शार्थ क्या है तो एक इससे जुड़ी हुई बात पुर्शार्थ की और जो ये आपने बात कही है इसको थोड़ा और खुला की सबसे बड़ी बात ये है कि कुद्रत को हमारी सोच से हसी आती है और हसी इसी दिया आती है जब कुद्रत साथ बोलता है इस दुनिया में न कुछ आपको लेकर आना है और नहीं कुछ लेकर जाना है ये दोनों बाते तो सब मानते हैं श्वेकार करते हैं और बाद में जनम से मौत तक मनवचन काया का जो संजग मिलता है इसका Creator, Operator, Destroyer तीनों में है आप आपकी मर्जी से स्वास तक में ही ले सकते हैं कुद्रत साथ बोलती है भई Creator, Operator, Destroyer तीनों कुद्रत में वो तो मैंने एक्स्पेंट कर दिया मगर हमारी बुद्धी और अहंकार मानती नहीं है कि अगर हम कुछ नहीं करेंगे तो फिर क्या होगा तो ये तो सिंपल बात है जब स्वास भी आपके लिए कंपरसरी है तो स्वास के साथ जुड़ा हुआ मनवचन काया भी आपके लिए क्या है कंपरसरी है आपके पास आपस आपसर नहीं है कि मैं क्या सोचू क्या नहीं सोचू क्या मूलू क्या नहीं मूलू क्या करू क्या नहीं करू वो आपके पास नहीं है कर्ष्ण अगवार के पास भी आपसर नहीं था उन्होंने भी दुरियोतन को समझाने की कोसिस किया कि कैसे भी करके समझ जाओ ताकि महाबरत नहीं हुए और लाखों लोगों की इंसा नहीं हुए और परिवार की इंसा नहीं हुए मगर जो होना था वही हुआ भगवान स्री राम ने भी अपनी धर्मपत्मी सिताजी को छुडाने के लिए रावन को समझाने के लिए अलग-अलग दुद भेजे और समझाने का प्रयाज भी किया फिर भी नहीं हुआ उसका मुल भी यह नहीं कि दोनों के पास सामर्थ नहीं था सामर्थ था मगर होनी को कैसे अन्हों नहीं कर सकते हैं कैसे टाल सकते हैं आप समझे तो हर बातों को हमको समझना परेगा आकिर हमारा प्रत्यक जीवन जो है उसमें उसमें कुद्रत तो साफ पुलती है मैं इंसान को इंसान की सोच को देखकर मेरे को हसी आती है जब तुमको मालूम है कि इस दुनिया में सत्ता, संपती, साजन और सबंद इन में से कुछ भी आप लेकर नहीं आए और कुछ भी लेकर नहीं जाओंगे तो फिर मेरा मेरा क्यों बुलते हूँ ये सरीर भी छोड़ के जाना है ये तो सबको माहन है ये कोई नहीं बात नहीं है जब सरीर छोड़ के जाना है तो सत्ता, संपती, सबंद सादन तो छोड़ना ही है फिर इतना मो क्यों? फिर इतना माली के पन क्यों? फिर इतना अहंकार क्यों? गुद्रत्य साब बोलती है तुमारा पूरा जीवन हमारे कंट्रोल में है और आपका मनवचन काया हम जो अवस्ता देंगे उसी के मुताबित काम करेंगे ये मसीन के पास कोई फिडाओं नहीं है तो इसी लिए मैंने कहा कि आध्यात्म विग्यान को जितना गौर द्रश्टी से समझने की कोशिस करेंगे इतना ही आपको समझने आएगा कि विग्यान कितना सरल, सहज और सुगम है मगर हाँ अनुभोई पुरुस मिलिये के बाद वो सहज, सरल, सुगम है तो आई हम यही विग्यान को और आगे समझने की कोशिस करें स्वामी जी बहुत बहुत धन्यवाद आपने जो है कि यह मन वचन कायार उसे जुड़ी हर वस्ता मातर कुदरती रचना तो कहा ही है जो की कुदरत में दिया है लेकिन उसके साथ साथ में आपने पुर्शाद के लिए द्रस्टी विग्यान भी दिया है और लोगों को समझाया है कि आप वो करो ना रियल पुर्शाद करो ना रिलेटिव में क्यों टाइम वेस्ट करते हो उससे आप कुछ भी आसिल नहीं हुए तो आप तो समगरे द्रस्टी से पुर्शाद करो नहीं हुए